सच का आइना दिखाने वाले पत्रकारों पर अब जान लेवा हमले बढ़ते जा रही हैं लेकिन हमलावरों को इतना नहीं पता पत्रकारों पर हमला करने पर जेल की हवा खानी पड़ती है अब खबर विस्तार से थान सदर बाजार निवासी पत्रकार देवेश त्यागी स्टेडियम में खेलने जा रहे थे उसी समय कोट रोड फुल पर कार सवारों के साथ किसी बात पर उनकी कहा सुनी हो गई आरोप है कि इसके बाद आरोपी पुर्व ब्लॉक प्रमुक भाजपा निता घंशाम सिंग अपने साथियों के साथ यहां पहुँचे और देवेश त्यागी पर हमला बोल दिया घटना का पता लगती पुलिस भी मोके पर पहुँची और चॉल्टि घंशाम सिंग रविंदर ठाकुर को हिरासत में ले लिया पुलिस ने तीन लोगों को नामजद करते हुए आठ अग्यात के खिलाब मुकदमा दर्श कर लिया है पुलिस फरारचे आरोपियों की तलाश कर रही है वहीं मेडिया एसोसियेशन ने पत्रकार पर हुई हमले की कड़ी निंदा की है रिपोर्ट इंडिया 24 टीवी नियूज